एकदम ताज़े नारियल और कुकर का बहुत ही बढ़िया टिप्स लेके आई हूँ फ्रेंड्स। रियली इतना बढ़िया टिप्स है कि इसको देखने के बाद आप ज़रूर इसको ट्राई करेंगे। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। तो मेरी एक साउथ इंडियन फ्रेंड है, मेरी नेबर है, उन्होंने ही अपने घर में ये डिश बनाई थी। उसको देखने के बाद मुझे इतना अच्छा लगा कि फटाफट मैंने भी बना लिया और आपको भी दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको एक ताज़ा नारियल ले लेना है। ये नारियल के ऊपर जो आई होता है, इसमें छेद करके इसका पानी निकाल देना है, ये बहुत ज़रूरी है। तो नारियल को पटक के कभी भी फोड़ना नहीं है, इसी तरह से छेद कर लेना है और उसका पानी निकाल देना है। और हाँ दोस्तों, नारियल जितना फ्रेश होगा, मीठा होगा, ये रेसिपी मतलब ये टिप्स उतना ही बढ़िया बन के तैयार होगा। तो नारियल का पानी निकाल देना है। अब एक कुकर ले लेना है, उसमें दो ग्लास पानी डाल देना है। पानी डालने के बाद इस नारियल को उसमें रख देना है। तो फ्रेंड्स, बहुत अच्छी टिप्स है, बार बार बता रही हूँ आपको, एक बार बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नारियल को रख देना है। अब कुकर को बंद करके दो से तीन सीटी आने तक इसको कुक कर लेना है। घबराइएगा नहीं, कुकर बिल्कुल भी नहीं फटेगा, एकदम सेफ मेथड है ये। तो यहाँ पे देख ही रहे होंगे कि पहली सीटी आ चुकी है। अब एक से दो सीटी और लगा लेना है इसको। जैसे ही दो से तीन सीटी हो, स्विच को ऑफ कर देना और कुकर को अपने आप ठंडा होने देना है। जब ये एकदम अच्छे से ठंडा हो जाए तभी ओपन करना है इसको। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो कच्चे नारियल को डायरेक्ट ऐसे फोड़ के भी बना सकते हैं, पर इस तरह से बनाने से इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। ये देखिए फ्रेंड्स, नारियल को निकाल दिया, अभी काफ़ी गर्म है तो प्लेट में रख देना है, थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेना है। जब थोड़ा ठंडा हो जाए तो बेलन से मार के इसके ऊपर वाला जो कड़क पार्ट है उसको निकाल देना है, बहुत आसानी से निकल जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छे से निकल गया है। अब चाकू से अंदर वाला जो पार्ट है उसको भी निकाल देना है। आप खुद देखेंगे फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा इसका छिलका। अब जो नारियल का दूसरा वाला टुकड़ा है उसको भी निकाल देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम आसानी से निकल गया है। तो अब इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेने हैं। तो यहाँ टुकड़े करने के पहले मैं इसका छिलका निकाल रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो छिलके के साथ भी बना सकते हैं। और ये लीजिए दोस्तों, सारे नारियल को काट करके रख लिया है। अब इसको मिक्सी के जार में डाल देना है और ग्राइंड कर लेना है। तो ऐसे ग्राइंड तो नहीं हो पाएगा, तो अगर आप चाहें तो इसमें पानी या दूध डाल सकते हैं। मैंने एक छोटी कटोरी दूध डाल दिया है, साथ ही साथ दो तीन चम्मच इसमें चीनी डाल देना है। तो अगर चीनी की जगह आप गुड़ भी डालना चाहते हो तो डाल सकते हैं, और भी हेल्दी हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छे से पीस लिया है। तो इसका बारीक पीसना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छे से पेस्ट बन गया है। तो दूध की अगर ज़्यादा ज़रूरत हो तो थोड़ा और भी डाल दीजिएगा, लेकिन पेस्ट एकदम बारीक होना चाहिए। अब पैन ले लेना है, इसमें दो तीन कप दूध डाल देना है। यहाँ पे दो कप दूध डाला है मैंने।
अब इसमें दो तीन चम्मच मिल्क पाउडर डालना है। यहाँ पे मेरे पास गाय का दूध था, थोड़ा पतला था, इसलिए मिल्क पाउडर डाला है। अगर आप फुल क्रीम दूध का यूज़ करते हैं तो मिल्क पाउडर नहीं भी डालेंगे तो भी चलेगा। तो डाल करके इसको मिक्स करके अच्छे से उबाल देना है एक बार। जैसे ही अच्छे से उबल जाए, इसमें आप थोड़ा सा केसर डाल दीजिए। केसर से बहुत अच्छा स्वाद भी आता है और कलर भी आता है। तो यहाँ पे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है और दो तीन मिनट इसको पकने देना है। गाढ़ा नहीं करना है, दो मिनट बस पकने देना है। अब एक कटोरी में दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर ले लिया है और दो तीन चम्मच इसमें दूध डाल देना है। पानी भी डाल सकते हैं और मिक्स कर लेना है इसको। अब जो दूध पक रहा है, दो तीन मिनट हो चुके हैं दूध को पकते हुए, फ्लेम एकदम कम कर देना और ये कस्टर्ड पाउडर का मिक्सचर डाल देना है। डाल करके फटाफट इसको मिक्स कर लेना है। आप थोड़ी देर में देखेंगे एकदम गाढ़ा होने लगेगा। तो फ्रेंड्स, फ्लेम एकदम कम होना चाहिए इस टाइम में। अब इसको बीच बीच में चलाते हुए दो से तीन मिनट एकदम धीमी आंच पे कुक कर लेना है। दो तीन मिनट के बाद इस तरह का हो जाएगा। तब लास्ट में जो कोकोनट हमने पीस के रखा हुआ है ना, उसको डाल देना है। डाल करके अच्छे से मिला देना है। अब सिर्फ एक मिनट ही इसकी कुकिंग और करनी है, बस स्विच को ऑफ कर देना है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बढ़िया कोकोनट कस्टर्ड बन के रेडी हो गया है। इसका थिकनेस ऐसे ही होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और भी गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया दिख रहा है, खुद ही देख लीजिए। यहाँ पे थोड़ा सा मीठा कम लग रहा था मुझे तो दो तीन चम्मच चीनी और भी डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो शुगर फ्री भी डाल सकते हैं या गुड़ का पाउडर भी डाला जा सकता है। तो डाल करके अच्छे से मिला देना, अब स्विच को ऑफ कर देना है। फाइनली इसका थिकनेस देख लीजिए फ्रेंड्स, इसी तरह का होना चाहिए। देख रहे हैं ना कितना बढ़िया कलर आ गया है कस्टर्ड पाउडर और केसर की वजह से, और स्वाद में तो ज़बरदस्त है। तो इस कोकोनट कस्टर्ड को बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। अब ऊपर से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स के साथ इसको सजा देना है। अगर आप चाहें तो इसको फ्रिज में ठंडा करके फ्रूट्स भी काट करके डाल सकते हैं, सीजनल फ्रूट्स जैसे अनार, सेब, आम, जो भी डालना चाहते हैं डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कब बना रहे हैं कमेंट्स में लिख के ज़रूर बताइएगा दोस्तों। और ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे जैसे ठंडा होता जा रहा और भी गाढ़ा होता जा रहा है। तो मैं तो इसको शाही टुकड़े के साथ सर्व कर रही हूँ अपने घर में। आप किस तरह से खाना चाहेंगे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। मेरे पास कुछ ब्रेड बचा हुआ था घर में, उसको थोड़ा सा बेक कर लिया है और गुलाब जामुन की चाशनी भी बची हुई थी, उसी में डिप कर लिया। ऊपर से इसी कस्टर्ड को डाल करके सर्व कर रही हूँ। तो आप किस तरह से आप सर्व करना चाहेंगे, खाना चाहेंगे, प्लीज़ बताइएगा कमेंट्स में। फ्रेंड्स, बहुत अच्छा लगता है ये खाने में, एक बार बना के इसको ज़रूर ट्राई करें। आप इसको जलेबी के साथ भी खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है उससे भी। ऊपर से थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल देने हैं और ये लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया ये शाही टुकड़ा बन के रेडी हो गया है, खुद ही देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक अगले वीडियो के साथ और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।